जासी में कुछ दबंगो द्वारा, एक ट्रक और उसके चालक को लगभग 9 घंटे तक बंधग बना कर उससे पैसो की मांग की गई तथा जब इसकी सूचना पिड़ी द्वारा अपनी गाड़ी मालिक को दी गई लेकिन मालिक गवालियर का होने की वज़ा से नहीं बहुत सका उससे पहले सोचल मीडिया पर ख़वर वाइरल हो गई कि ट्रक को बंधग बना लिया गया जिसके बाद मौके पर पहुँचे इस्थानी पत्रकारू ने जब मामली की जाच परताल की तो मौके पर पहुची पुलिस ने ट्रक को दबंगो से मुक्त कराया आपको बता दे कि मौरानिपूर कोतबाली शेतर के अंतरगत आने वाले ख़दियन चोराही पर जिला पंचात के नाम से कुछ लोग ट्रेकों से पैसा लेती है वहीं जब सुबहा एक ट्रक जो की गौलियर का बताया गया मौरानिपूर पहुचा तो उसे रोग करके पैसो की मांग की गई लेकिन जब ट्रक के चालक द्वारा कहा गया कि ट्रक में सरसो की खरी है इसके कोई खनिज या इसमें मौरम नहीं जिसका हम आपको पैसा दें तो द्वारा कहा गया कि जब तक पैसा नहीं दोगे गाड़ी नहीं जाने देंगे इसके बाद चालक सुबह 8 बजे से वहीं द्वारा के खबजे में बैठा रहा लेकि जब इसकी जानकारी इस्थाने पत्रकारों को हुई तो मौके पर पहुचे पत्रकार जब जला पंचायत की उगाई कर रहे लोगों से जानकारी ली तो उन्होंने कहा कि गाड़ी इसलिए रोकी गई क्योंकि जिस मालिक की ये गाड़ी उस मालिक की दूसरी गाड़ी ने उसकी बाइक में टकर मार दी थी जिसके शिकायत पुलिस ने भी की गए थी अब सवाल यह होता है कि जला पंचायत की चल रही उगाही में क्या खनिच के सभी गाड़ियों से उगाही होती है अगर ऐसा है तो क्या इसकी जानकारी प्रिशासन को नहीं आकिर किसकी शहा पर उक्तलोग खनिच के अलावा अन्यवाहनों से किस नाम के पैसे वसूल रही है और अब इन पर कब कारवाही होगी यह बड़ा सवाल है जह रोगें परची वाले मेरी कोई बज़ा नहीं यहां मेरी कि माज़ काड़ी को जिए खाल गया किसी मद्यागी यह उसकी बज़ए जिए मिरें इस पाई आप से गारी गळी ती किसी और से मेरे से निगाडी में तो चुटी पता होच्ता हुए तो मुझे के मालों किसी ग सुबे आठ वजे से अब देग लो कितने बजेगा हो शॉआ यहां जाओ ठीगहल दो जोगा दनिया आपको पर्ची बार्ची काले पार्ची कारते हो रहां ठीग मांटर कॉ